बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो ये वाला आ, हमारा लेक्चर होगा इसके अंदर हम देखेंगे कि किफ, कितने किस्म के जो machine learning एल्गोरिथम है उनको कंपेयर कैसे किया जाता है एक ही मॉडल पे, और कौन सी निटी ग्रिटीज़ हैं किसी भी डेटा सेट को डील करने की when you are learning and doing a kind of pipeline, hyper parameter tuning और machine learning के जो बड़े बड़े कॉन्सेप्ट्स मैंने अभी आपको पढ़ाए हैं पिछले दिनों के अंदर, उनको किस तरीके से हमने हैंडल करना है। तो मैंने इस नोटबुक को नाम दिया है फोर्टीन नंबर, यानी कि practice models and supervised learning के अंदर। तो मैंने ती, तीन कीवर्ड लिखे, इसके ऊपर हम काम स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पे मैं सिंपली इसकी हेडिंग दे देता हूँ, selecting the best model with best hyper parameters. इसके अंदर काफ़ी कॉन्सेप्ट्स आपको समझ लगेंगे और उन कॉन्सेप्ट्स को भी हम देखने वाले हैं। मैं बेसिकली आपको कोड साथ साथ लिख के दिखाऊंगा ताकि आप मेरे साथ साथ कोड करते जाएं, और कोड मैं नहीं देने वाला, ये रीज़न ये है कि आप मेरे साथ कोड करेंगे तो आपको भी समझ आएगी, otherwise you can't understand. Speed मैं थोड़ी सी स्लो रखूंगा, लेकिन you have to understand कि यहाँ पे चल क्या रहा है, ठीक है। सबसे पहले हम करने वाले इंपोर्ट लाइब्रेरीज, ठीक है। इंपोर्ट लाइब्रेरीज के लिए हमारे पास जो बेसिक चार पांच लाइब्रेरीज हैं वहीं से स्टार्ट करते हैं। Import pandas as P D, import numpy as N P, matplotlib, seaborn, और एट द एंड हमारे पास जो है वो अगर वार्निंग्स करना चाहे तो वो भी एक लाइब्रेरी होती है, but we are not going to use that. So import seaborn as S N S. अब यहाँ से आगे हमने काम स्टार्ट करना है, क्योंकि सीबॉर्न हमने कर लिया। यहाँ से हमने क्या करना है, इसको रन करना है। मेरा जो है कर्नल डिफरेंट था, इस वजह से ये शो नहीं कर रहा था। ये मैंने चार लाइब्रेरीज कर ली, जितनी भी आगे लाइब्रेरीज आएंगी I will load that here, ठीक है, जैसे हमारा काम चलेगा आगे। अब यहाँ पे मैं करता हूँ लोड डेटा सेट, और आज थोड़ा सा बड़ा डेटा सेट मैं लेने वाला हूँ ताकि हमारे पास अच्छे तरीके से इनकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सेव होती जाए। तो मैं यहाँ पे इसको डी एफ करूँगा equal to S N S load data set, और टाइटैनिक की बजाय आज हम डायमंड्स का या जो डेटा सेट है वो उसको लेंगे और इसी को फिर रेप्लिकेट करेंगे किसी बड़े डेटा सेट पे बिग डेटा के तरीके से डाउनलोड करने के बाद। तो मैंने यहाँ पे डी एफ के अंदर इसे स्टोर कर लिया, ठीक है। अब क्योंकि मैंने इसके एक्स और वाई और ट्रेन टेस्ट स्प्लिट बनाना है, तो I will import the libraries to train test split the data, train test split the data. इसके लिए हम क्या करते हैं आपको पता है, sk learn से ट्रेन टेस्ट स्प्लिट बुलाते हैं। मैं इसको बारी बारी हर एक एल्गोरिथम की यहाँ पे लाइब्रेरी लिखूंगा ताकि इजी हो जाए, ठीक है। क्योंकि हमने पहले रिग्रेशन के टास्क करने हैं, तो इस वजह से हम एक्स और वाई के अंदर रिग्रेशन में स्टार्ट करेंगे, सही है। तो मैं यहाँ पे बाकायदा लिख रहा हूँ रिग्रेशन टास्क, पहले रिग्रेशन के करेंगे फिर हम क्लासिफिकेशन के करेंगे ताकि हमें इन चीज़ों की साथ जाती रहे, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास एक्स और वाई में हमने पहले डेटा को ट्रांसफर करना है, क्योंकि एक्स और वाई से ही काम पता चलता है। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे फीचर्स एंड वेरिएबल्स।
Variables, features and variables. पिछला काम आपने काफी दफा किया हुआ है, सो मैं यहाँ पे इस वजह से स्पीड थोड़ी सी लगा रहा हूँ ताकि आपको समझ तो है कि क्या करना है। पॉइंट्स भी लिखते जाएं तो you can actually do this coding with me. मैंने वेरिएबल सेलेक्ट करने हैं तो एक्स के अंदर मैं क्या करूंगा, इसमें सिर्फ प्राइस को भी ड्रॉप कर सकता हूँ और या हम स्पेशली सभी को सिलेक्ट कर लेते हैं तो मैं प्राइस को ड्रॉप करता हूँ, वाई के अंदर प्राइस रखता हूँ, and then we can actually predict the price of diamond, जो हमने पहले भी काम किया था सेम उसी चीज पे इसको कर लेते हैं। And then split the data into train and test data with 80% training data set. यहाँ पे मैंने इसकी कमांड लिखी तो ऑटोमेटिकली मेरे पास गिटहब कोपायलट और कोडियम की थ्रू ये कोड आ चुका है, तो मैं इसको यहाँ पे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट कर लेता हूँ। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करने से पहले भी आपको पता है कि हमारे पास जो मेन काम होता है वो कैटेगोरिकल वेरिएबल को इनकोड करना होता है, राइट। तो क्यों ना मैं यहीं पे इसको इनकोड कर दूं एक्स पूरे को। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ लेबल इनकोड, कौन से वेरिएबल है हमारे, कैटेगोरिकल वेरिएबल। तो ये जो लेबल इनकोडर है हमारा, इसको मैं फिर यहाँ पे ले गया ताकि मुझे पता चले कि मैं किस काम के लिए इसको रन कर रहा हूँ और एक ही दफ़ा सारी लाइब्रेरीज हमारे पास ऊपर आ जाएं। अब यहाँ पे हम करेंगे L E is equal to, इसको हम लेबल इनकोडर के इक्वल कर लेंगे और एक्स कट को हम इनकोड कर रहे हैं, कलर को कर रहे हैं, क्लैरिटी को कर रहे हैं, ठीक है। ये तीन चीजें हमारे पास जो हैं वो डायमंड के डेटा सेट में कैटेगोरिकल वेरिएबल में आती हैं। अगर आपको नहीं पता तो you can have a look on the data set like this. ये आपके पास है जी कट, कलर एंड क्लैरिटी, ये तीन आपके पास कैटेगोरिकल वेरिएबल है and we are going to convert them into codes, label encoding जैसे हम करते हैं, ठीक है। लेबल इनकोडिंग के साथ जैसे हमने किया इसको फिर ट्रेन टेस्ट स्प्लिट में कन्वर्ट किया ताकि हमारे पास एरर ना आए। तो अगर आप अपनी आदत बना लें लेबल इनकोडिंग करने की या हॉट इनकोडिंग या कोई भी इनकोडिंग करने के जितने तरीके मैंने आपको बताए हुए थे, so it would be easier for you to understand later on और आप अपना टाइम बचा सकते हैं। ज़्यादातर लोग इसको नहीं करते but I am going to do that, ठीक है। सो उसकी रीज़न मैंने आपको बताई है, इससे हमारा टाइम बचता है। अब मैंने क्या करना है, next step is to create tables, models, not tables. यहाँ पे मैं डिक्शनरी ऑफ मॉडल्स क्रिएट करूंगा टू इवैल्यूएट, ठीक है। Create a dictionary of list of models to evaluate. अब जितने हमने मॉडल किए हैं ना, वो सारे के सारे मॉडल मैं यहाँ पे।
model performance लिख लेते हैं। वो सारे के सारे मैंने यहाँ पे अब इंपोर्ट करने हैं, ठीक है। सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, इंपोर्ट रिग्रेशन एल्गोरिथम्स। कौन कौन से हैं जी हमारे इंपोर्ट के, रिग्रेशन के? लीनियर रिग्रेशन हो गया, इसके अलावा और कौन सा है? लीनियर रिग्रेशन हो गया, मल्टी लीनियर भी लीनियर के साथ ही चल जाएगा, डिसीजन ट्री रिग्रेसर हो गया हमारा, रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर भी है, हमने एस वी एम भी करना है, ठीक है। From S K learn dot S V M import S V R कर लिया हमने। इस यहाँ से आपको याद हो जाएगा कि आपने कौन कौन से एल्गोरिथम किए हैं। From S K learn dot neighbours K nearest neighbour regressor हो गया। इसके अलावा फ्रॉम, चले हम ग्रेडियंट बूस्टिंग भी यहीं से कर लेते हैं जो हमने कल पढ़ा था। इसके अलावा कौन सा है और फ्रॉम यहाँ पे मैं एक्स जी बूस्ट करता हूँ क्योंकि कल लाइब्रेरी जो हमने की थी उसके अंदर मैंने एक्स जी बूस्ट आपको पढ़ाया था, तो यहाँ से एक्स जी बूस्ट रिग्रेसर आ गया वहाँ से। इसके अलावा कौन सा हो सकता है? एस वी आर हमने कर लिया ऊपर, लॉजिस्टिक रिग्रेशन नहीं है वो, वो क्लासिफिकेशन का एल्गोरिथम है। के एन एन भी हो गया। इसके अलावा कौन सा है और? नाइव बेस रिग्रेशन में आता है, ठीक हो गया। तो मैं इसको रन करता हूँ, ये मेरे पास कुछ एल्गोरिथम आ गए, linear, S V R, decision, random, neighbour and gradient boost plus X G R, X G boost. अब मैंने यहाँ पे इसकी डिक्शनरी बनानी है, ठीक है। तो मैं कैसे बनाऊंगा? सिंपली मैं यहाँ पे करता हूँ मॉडल्स इज इक्वल टू, अब इसके अंदर मुझे डिक्शनरी का पैरामीटर लगाना पड़ेगा, यानी कि दरमियानी ब्रैकेट जैसे हम बोलते हैं, तो मैं यहाँ पे वो लगाता हूँ, ये हमारी लग गई, इसके अंदर मैं एंटर डालता हूँ। अब बारी बारी हमने जितने एल्गोरिथम ऊपर लिखे हैं ना वो सारे के सारे यहाँ पे लेके आने हैं। डिक्शनरी में एक होती है की, एक होती है वैल्यू। तो पहले हम की लिखते हैं, की के लिए मैं यहाँ पे लीनियर रिग्रेशन लिखता हूँ, ठीक है, और फिर हम लगाते हैं कॉलन, कॉलन के बाद उसका मॉडल का नाम लिख दिया। तो की होगी हमारी ये और वैल्यू हो गया ये। अब ये हिसाब लगा लें कि बेसिकली इसके अंदर दो कॉलम है, एक ये वाला कॉलम है, एक ये वाला कॉलम, ठीक है। तो ऐसे आपको, आपको याद रहेगा, सॉरी। दूसरा हम लिखते हैं यहाँ पे, हमने यहाँ पे लीनियर रिग्रेशन के बाद एस वी आर लिया है, तो मैं यहाँ पे एस वी आर लिखता हूँ, एस वी आर, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास कौन सा है, और डिसीजन ट्री रिग्रेसर भी है, ठीक है, रैंडम फॉरेस्ट भी है, के नियरेस्ट नेबर भी है, ग्रेडियंट बूस्ट भी है, एक्स जी बी रिग्रेसर यानी कि एक्स जी बूस्ट रिग्रेसर भी है। इसके अलावा कौन सा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, दो दो चार दो छः और एक सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पूरे हो गए, ठीक है। अब यहाँ से इसकी ब्रैकेट जो है लास्ट पे बंद हो रही है, and then this is our dictionary of models, ठीक है। मतलब ये सारे मॉडल्स हैं जो हमने इवेल्युएट करने हैं, सही हो गया। अब मॉडल्स यहाँ पे इवेल्युएट हो जाते हैं, ये हमने क्रिएट कर लिए। क्रिएट के बाद हम अगला काम क्या करते थे, फिट करते थे, राइट, हर मॉडल को। फिर हम हर मॉडल के बाद क्या करते थे, फिट करने के बाद उसको प्रिडिक्ट करके उसका एवेल्युएशन स्कोर निकालते थे, राइट। उसको लिखने के लिए हम ईच मॉडल की एवेल्युएशन, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं train and predict each model with evaluation matrix as well. तो हम क्या करने वाले हैं, making a for loop, for loop लगाएंगे यहाँ पे और उसके अंदर ये काम करेंगे। जो हमने एक मॉडल से पहले फिट की कमांड लगानी है, फिर हमने प्रेडिक्ट की लगानी है, हम सभी का बारी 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 इटरेशन पे ले जाएंगे फॉर लूप के थ्रू, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिखेंगे फॉर, ठीक है। अब एक बात सुनिएगा, हमारे पास यहाँ पे एक कॉलम ये वाला है, इसको हम बोलते हैं नेम्स, कॉमा लगा के फिर हमारे पास है उसका मॉडल, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं फॉर नेम कॉमा मॉडल, किस में, ये जो हमारे पास ऑब्जेक्ट है डिक्शनरी का, उसके अंदर इन मॉडल, मॉडल्स के बाद डॉट लगाएंगे, तो इसकी जो आइटम्स हैं यानी कि इस डिक्शनरी के अंदर जो कंटेंट है हम उसकी बात कर रहे हैं, तो इस वजह से हम यहाँ पे मॉडल्स डॉट आइटम सेलेक्ट करके ब्रैकेट बंद कर देंगे। तो हमने क्या बोला है कि फॉर नेम यानी कि ये वाला नेम और ये वाला मॉडल, इसके ऊपर बारी बारी सारा काम करो, ठीक है। तो हमने यहाँ पे फॉर लूप लगाया और क्योंकि हमें पता है इसके दो कंपोनेंट हैं हमारे ऑब्जेक्ट के, ऑलरेडी हमें पता है दो कॉलम है इसके, तो हम यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि पहले कॉलम में से नेम लो कॉमा दूसरे कॉलम में से आप मॉडल लो, दोनों काम हो गए। कहां से, इस ऑब्जेक्ट से जिसकी आइटम्स हैं ये दोनों, ठीक है। तो आप बेसिकली इस फॉर लूप को डायरेक्ट कर रहे हैं। अच्छा, वो कहता है मैं ले लिया, इसके आगे क्या, अब मैं क्या करूं इनका, मेरे पास आ गए इनके नेम्स भी और मॉडल्स भी। अब आपने उसको फर्दर बताना है, क्या बताना है वो मैं आपको बताता हूं। फिट।
the model on training data. यहाँ पे बल्कि फिट द मॉडल की बजाय fit each model from models on the on training data. अब इसका मतलब ये है कि फिट करने के लिए ये कमेंट है, कमेंट कभी भी रन नहीं होता होता, तो ये सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए। अब क्या करूंगा मैं, अब जैसे हम करते थे ना मॉडल डॉट फिट पहले, यानी कि ये वाला मॉडल हमारे पास आ गया है, ठीक है। क्यों हमने लिखा है, हमने इस वजह से लिखा है कि इसके अंदर ये जो चीजें हैं ना, यही फिट करते थे ना हम, ये सारी चीजें याद है आपको, हम कुछ इस तरीके से नहीं करते थे। अगर आप याद करें model is equal to linear regression, इस तरीके से करके फिर हम model dot fit Y train X train इस तरीके से करते थे, और वाई अंडरस्कोर प्रेडिक्ट करके हम इस तरीके से ये तीन स्टेप नहीं करते थे, याद है ना आपको। हमने ये तीन के तीन स्टेप यहाँ पे अब नीचे करने हैं फॉर ईच मॉडल। उसके लिए मैं आपको बता रहा हूं कि यहाँ पे इसको मैं स्क्रीन को थोड़ा सा छोटा करता हूं, यहाँ पे आप चेक करें, हमने अब यहाँ पे लिखना है from each model from here. मैं इसको बल्कि उठा के ना यहाँ पे ले आता हूँ। अब मैं यहाँ पे लिखूंगा मॉडल, ये वाला मॉडल कौन सा है, ये, ये जो मॉडल है ना सारे के सारे आए इस आइटम्स में वो वाले हैं, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा model dot fit X train and Y train. अब क्योंकि हम फॉर लूप के अंदर हैं इस वजह से मॉडल सारे वो सिलेक्ट होंगे जो यहाँ पे पड़े हैं। फॉर का मतलब पहले इस पे आओ, जब ये खत्म हो जाए फिर इस पे, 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 फिर इस पे। So we are giving for loop a kind of task के पहले ये करो। जैसे बच्चों को स्कूल में नहीं कहा जाता था एक काम सौ दफा लिखो, ये वही चीज है। हम फॉर लूप को बता रहे हैं कि सेम काम इन साथ के साथ मॉडल्स पे करो, ठीक है। So we are going like this. अब मैंने यहाँ पे फिट कर लिया model, right. Now we will make prediction, make prediction from each model, ठीक है। मेक प्रेडिक्शन करते हैं। अब इसके लिए सेम वही चीज लगानी है, y predicted is equal to model dot predict. क्यों? क्योंकि मॉडल अब ये कंसीडर हो रहा है which is a list of seven items, ठीक है। जो मॉडल्स है ना वो ऑब्जेक्ट है, ये मॉडल्स एस वाला ऑब्जेक्ट है, वो यहां पे मैंने ऑलरेडी लिख दिया हुआ है। हमने इसका नाम रखा है, जो इसके अंदर आइटम्स हैं हमने इनका नाम रखा है मॉडल्स, मॉडल, और उससे पहली चीज का नाम रखा है नेम। अच्छा, अगर आप चाहते हैं ना इसको मैंने मॉडल्स नहीं कहना, तो आप इसको कुछ भी कह सकते हैं। इसको मैं मशीन कह देता हूं। मशीन क्या है कि मुझे अब machine dot fit, machine dot predict करना पड़ेगा।
समझ रहे हैं? इसका कोई भी नाम रख सकते हैं आप, ठीक है, बोला रख दो, नो इशू, ये फिर भी काम करेगा। रीजन क्या है, आपने यहाँ पे नाम रखा है कि पहली आइटम को आपने नेम बोल दिया, दूसरी आइटम को आपने कुछ भी बोल दिया। मैंने उसको मॉडल बोला था just to be on safe side, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे हम काम कर रहे हैं तो इसका नाम हम मॉडल रख देंगे। तो जितनी भी इस लिस्ट में दूसरी आइटम्स है ना, these are items. अभी मैं यहाँ पे मॉडल्स को अगर मैं इस तरीके से आपको दिखाऊं तो ये वही लिस्ट है जो हमने ऊपर बनाई है, ठीक है। लेकिन स्टिल अगर मैं इसको डॉट आइटम्स को प्रेजेंट करता हूं तो ये देखें आपके पास वो सारी की सारी आइटम्स आ गई जो आपके पास पड़ी हुई हैं, समथिंग लाइक दिस। हमने ये वाले मॉडल सारे यहाँ पे रन करने हैं, ठीक है। अब इसको मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ। समझ आ गई ना बात की कि हमने उसका नाम मॉडल रखा है। हम मॉडल्स क्यों नहीं कहते, क्योंकि पहले हमने एस यूज किया उनके ऑब्जेक्ट में। हमने यहाँ पे अब कर दिया जी प्रेडिक्ट। हम तीसरा काम यहाँ पे एक और करते थे, एवेल्युएट भी तो करते थे ना इस मैट्रिक को, एवेल्युएट भी करते थे ना इसको। फॉर एग्जाम्पल हम एवेल्युएशन लगाते थे इसकी लाइक दिस। फॉर एग्जाम्पल हम कहते थे, अ, मीन स्क्वायर एरर, ये तीनों हम इंपोर्ट करके हम कहते थे मीन स्क्वायर एरर, उसकी ये वाली आ गई है, something like this, Y test और वाई प्रेडिक्ट को। अब हमने इसकी एवेल्युएशन भी लगानी है। मैं इसको कॉपी करके ऊपर लिखता हूँ ताकि मेरे पास एक ही जगह पे सारी लाइब्रेरीज आ जाए। And now I will run the evaluation here. वो कैसे मैं करूंगा, मैं सिर्फ एक ही एवेल्युएशन मैट्रिक्स रन करता हूं फिलहाल के लिए। मैट्रिक वो है mean squared error MSE for each model. उसके लिए हम क्या करते हैं, आपको सिंपली पता है, मैं यहाँ पे एमएसई लिखूंगा is equal to mean squared error और Y test over Y predict, ठीक है। तो हमारे पास मॉडल प्रेडिक्ट भी हो गया और हमारे पास मीन स्क्वायर्ड एरर भी आ गई for each model, for each model, ठीक है जी। यहां तक क्लियर होगी बात। अब अगर मैं इसको रन करता हूं जस्ट टू शो यू, ये सारे के सारे मॉडल रन हो रहे हैं और डायमंड्स के डेटा पे हो रहे हैं। आपको क्या लगता है कितना टाइम लेगा ये? हमने कितने मॉडल लिखे हैं यहाँ पे? सात मॉडल, और सात के सात मॉडल्स रन हो रहे हैं चौवन हजार रोज पे, मल्टीप्लाइड बाय आठ कॉलम्स, आठ या नौ कॉलम्स। और रिग्रेशन है ये, क्लासिफिकेशन नहीं है। It will take more time. समझ रहे हैं बात को? ये इसी वजह से अब देखें हमारा काम यहाँ पे रुका है, काम तो हम कर रहे हैं लेकिन क्लास जो है वो आगे नहीं चल सकती। इस वजह से मैं एग्जाम्पल डेटा सेट्स को स्टार्ट में लेता हूँ ताकि आपको बात तो समझ आ रही है ना। अब अगर ये चल रहा है हम इसका क्या निकाल लेंगे अगर बड़ा डेटा है या छोटा डेटा है।
ठीक है। So for that reason I was using this thing. Meanwhile हम इससे सैंपल भी ले सकते हैं और इसको रन करने के लिए अगर मैं टाइम देता हूँ तो usually it takes around five minute six minute same code के ऊपर। तो हम इसे स्टॉप भी कर सकते हैं, we can also rerun the data, हम उसका सैंपल भी ले सकते हैं और उस डेटा को रिड्यूस डाउन भी कर सकते हैं बिल्कुल छोटे डेटा सेट के अंदर। We can do that. और यहाँ पे अगर मैं इसको स्टॉप करूंगा then I have to rerun everything, और समटाइम्स ये कर्नल को स्टॉप करना आपको महंगा भी पड़ जाता है। So I am going to stop this kernel, otherwise अगर आप कहते हैं तो मैं इसे रन करने देता हूँ, बल्कि चल पड़ा है। Now it took one minute thirty two second, ठीक है। अब रन हो गया ये हमारे पास। अब मैंने इसे चलने इस वजह से दिया ताकि आपको समझ आ जाए, अदरवाइज समटाइम्स आपके पास यही जो सात एल्गोरिथम है, अगर मैं इसको ट्यून करूंगा ना अच्छा खासा टाइम लेंगे ये, ठीक है। सो हम इसको रन करने देते हैं, देखते हैं कितना टाइम लेते हैं। यहाँ पे आ गया हमारे पास मीन स्क्वेयर्ड एरर, लेकिन आपके पास रिजल्ट तो कुछ प्रिंट नहीं हुआ। इसका मतलब ये है कि जो कुछ भी हमने यहाँ पे किया वो एमएसई के अंदर स्टोर हो चुका है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे प्रिंट करना है उसे, प्रिंट द परफॉर्मिंग मैट्रिक। वो कौन कौन से हैं, अब यहाँ पे आप लिखेंगे प्रिंट, इसके अंदर आप लिखेंगे अपना नेम या कोई भी जो मॉडल है उसका नेम, तो मैं यहाँ पे नेम लिख देता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे प्रिंट सिंपली पूरे मॉडल के रिजल्ट कर देते हैं। लेट्स सी, अगर आर स्क्वायर भी करना है वो भी हम कर सकते हैं, मीन एब्सोल्यूट एरर भी कर सकते हैं, and so on and so forth. तो मैंने यहाँ पे एक लाइन एट द एंड लगा दी है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपने मीन स्क्वायर्ड एरर किया था और ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गया। अगर आप चाहें तो इसको रिमूव करके डायरेक्टली भी यहाँ पे लाइक दिस वन आप ऐसे भी कर सकते हैं कि पूरा बिल्कुल प्रिंट हो जाए हर मॉडल का। अब नेम क्या चीज है आपको पता है, लेट्स सी ये कैसा काम करती है, and probably it will take more time. देखते हैं। फॉर लूप की बॉडी के अंदर रन करना इसी वजह से जरूरी है ये। और आप चेक कर रहे हैं जैसे जैसे आपकी परफॉर्मेंस पूरी होती जाएगी आपके सामने ये रिजल्ट्स प्रिंट होते जाएंगे, ठीक है। So sometimes it takes a lot of time, लेकिन जारी बात है आप machine learning के टास्क कर रहे हैं तो machine learning टाइम टेकिंग है। मैं अपनी मशीन के बारे में बता दूं, ये इस वक्त thirty two G B M one ultra, जो एम वन प्रो है ना मैक का, एम वन मैक्स है कि अल्ट्रा है, मैक्स है मेरे ख्याल से, मुझे अपने पीसी का भूल गया, किसी ने दुआ दी नहीं अल्लाह ना दवे तो पूरा रख रख भूले, वो हिसाब हो गया।
मैक्स है, एम वन मैक्स है, अल्ट्रा तो बाद में आया था, ठीक है। तो हाँ एम वन प्रो था, एम वन प्रो मैक्स, एक minute, M one pro max, M one ultra, M one ultra यार मेरे ख्याल से, मैक बुक नहीं, अल्ट्रा नहीं आया, मैक्स ही है। असल में यूनिवर्सिटी में ना एक फंडिंग मिली थी मुझे, उसमें से मैक स्टूडियो भी लिया एक छोटा सा, तो इस वजह से कंफ्यूज हो गया काम। खैर देखें जी, लीनियर रिग्रेशन चला, फिर हमारे पास एस वी आर आया, उसकी तीन मैट्रिक्स आ गए, फिर अगला आ गया, फिर अगला आ गया, फिर अगला आ गया, राइट। समझ आ रही है ना बात की हो क्या रहा है यहाँ पे? एक मिनट थर्टी थ्री सेकंड लगे, मतलब प्रिंट का वही टाइम लगा है, पांच सेकंड का एक्स्ट्रा, बाकी वो सारा काम ठीक है। अब मुझे एक बात बताएं, यहाँ पे आप खुद से देखेंगे कि कौन सा बेस्ट है या आप एक और एडिशन करेंगे इसमें से कि मुझे बेस्ट एल्गोरिथम बता दो क्या है। जी, अगर हम चाहते हैं कि हमारे पास बेस्ट मीन स्क्वायर एरर आ जाए, वो खुद ही मॉडल प्रिंट होके आ जाए बजाय इसके कि हम लिखें उसे, तो उसके लिए हम कौन सा एक कमांड इसके अंदर ऐड कर सकते हैं? मैंने आपको बताई भी थी, if else की कंडीशन है, ठीक है। तो ये मैं आप पे यकीन करके आप पे छोड़ता हूं कि आपको इस चीज का समझ आ जाएगी और आप खुद से कर पाएंगे, राइट। ओके हो गया। वो क्या होगा, आपने if else की कंडीशन लगानी है और एक खाली स्ट्रिंग बनानी है, जैसे मैंने पिछली दफा आपको बताया था। आपका मतलब टास्क क्या है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बाकायदा, भूल भूल भी जाते हैं ना आप लोग। Assignment, find the best model based on each matrix from above mentioned results. ठीक है, ये आपका काम है। आपने बेस्ट मॉडल फाइंड आउट करना है from the above mentioned results और उसका कोड यहाँ पे बताना, ठीक है। अच्छा जी, मैं अभी आ रहा हूँ, आगे आगे आने दें मुझे। अभी तो मैंने बेसिक बनाया मॉडल, अभी इसमें tuning करनी है, फिर ग्रिड सर्च सीवी लगानी है, फिर pipeline बननी है। वेट, अभी आपके सामने ये सारा कुछ होने वाला है, अभी तो बिल्कुल शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता है क्या।
वो शेर भी है ना, अभी तो आगाज मोहब्बत है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। तो ये देखिए आगे आगे क्या होता है। अच्छा जी, अब हम क्या करने लगे, हम सेम काम करने लगे हैं। ये वाला, ये जो हमने मॉडल क्रिएट किए हैं और मॉडल के अंदर ये सारी हमने जो भी चीजें की हैं, बाय द वे इसको मैं रिमूव करने वाला हूँ, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए था। मैं इस चीज को क्रिएट द मॉडल्स, इसको इसी के अंदर ही फिट कर रहा हूँ, क्योंकि अब इसमें मैंने चेंजेस करनी है हर दफा, ताकि आपको समझ आ जाए, राइट। मैं इसको करता हूँ copy. Now I will make hyper, बल्कि यहाँ पे एक लगाता हूँ लाइन, hyperparameter tuning यहाँ पे करते हैं, राइट जी। hyperparameter tuning करने लगे हैं हम, लेट्स सी क्या बनता है। लो जनाब, ये वही कुछ मैंने पेस्ट कर दिया, वही एल्गोरिथम है सारे, लेकिन हमने create a dictionary of list of models to evaluate performance with hyper parameters, ठीक है। यहीं पे हाइपर पैरामीटर्स हमने डाल देने हैं। अब ये कैसे डालने हैं, हमने इन दोनों के इर्द गिर्द लगानी है ब्रैकेट, क्योंकि लीनियर रिग्रेशन एक चीज है। अब इसके साथ हमने एक डिक्शनरी ऐड करनी है और उस डिक्शनरी के अंदर इसके हाइपर पैरामीटर्स आएंगे, ठीक है। कॉमा, मैं लीनियर रिग्रेशन को normalise is equal to false कर देता हूं, ठीक है। या इसको ट्रू भी करें कोई मसला नहीं, या इसको खाली भी छोड़ना है, इट्स अप टू यू। तो मैं इसको खाली भी छोड़ सकता हूँ for now, just for the sake कि अगर नहीं डालना तो कैसे करना है, ठीक है। अब हमने अगर हाइपर पैरामीटर लगाने हैं तो कैसे लगाने हैं, यहाँ पे इन दोनों के इर्द गिर्द ब्रैकेट, यहाँ पे लगाना है कॉमा और उसके आगे डिक्शनरी, ठीक है। रेडी करें जी इस काम को। एसवीआर, अब कर्नल तो आप लगा देंगे, आरबीएफ कर्नल मैंने लगा दिया, ये तो hyperparameter tuning थोड़ी ना हुई, हमने तो एक ही लगाया कि सिर्फ यही यूज करो। हमने तो ऐसा करना है कि फ्रॉम टू यूज वन। तो क्या कर सकते हैं एसवीआर को फर्दर, इसके अंदर दो वैल्यूज हैं, हमने लिस्ट बनानी है of different things like this. पहला आ गया आरबीएफ, दूसरा कौन सा है जी, पॉली और सिग्मोइड। कोई भी किसी किस्म का, मतलब कर्नल, आरबीएफ, पॉली और सिग्मोइड, इन तीनों में से एक कर्नल जो बेस्ट है हमें वो दे दो। पहला हाइपर पैरामीटर हो गया इसका। समझ आ रही बात की? डिक्शनरी के अंदर हाइपर पैरामीटर्स डालने हैं और अगर आप एक से ज्यादा वैल्यूज देना चाहते हैं you will use a list, ठीक है। इसके बाद अगर आप सी की वैल्यू रखें पॉइंट वन, वन एंड टेन, फिर इसके बाद इसका एक और हाइपर पैरामीटर है गैमा, इसकी तो समझ है ना अब आपको।
नहीं समझ तो मर्जी है आपकी, रिजिडनेस और बाकी चीजें मैंने इसमें बताई थी। अब इससे भी एक स्टेप मैं आगे जाता हूँ। मैं ज्यादा हाइपर पैरामीटर इस वजह से नहीं डाल रहा, कोड बहुत बड़ा हो जाना और लोगों ने प्रॉब्लम का आ, मसला बनेगा लोगों के लिए। एप्सिलॉन की वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे ये हाइपर पैरामीटर्स में लगाता जा रहा हूँ, इट्स फाइन फॉर मी, मुझे पता है कि यहाँ पे tuning हो जाएगी इसकी और बेस्ट आ जाएगा। हमने दो तहें लगानी है बेस्ट सोल्यूशन की। पहली तह कि जो हमारे पास एक मॉडल है उसका बेस्ट वर्जन हमारे पास आए। दूसरी चीज, मॉडल का best version with hyper parameter tune तो आ जाए, लेकिन फिर सभी को जब हम ट्यून कर रहे हैं सभी मॉडल्स में से भी बेस्ट आए। तो दो तहें होंगी, बिरयानी तह वाली याद है ना, पहले चिकन की तह, फिर ऊपर चावलों की तह, फिर ऊपर मसाले की तह। मेरा बस चले रायते की तह बीच में लग जाए और उस बंदे पे मुझे गुस्सा आता है जो इलायचियों की तह भी लगा देता है। So you know what I mean. तो हम इस तरीके से इसको hyper paramter tune करते हैं। अगर मैं यहाँ पे इसके पीछे भी डिक्शनरी लगाऊं लाइक दिस, कोमा लगा के, अब इसके अंदर हमारे पास कौन सी चीज आ सकती है? डिक्शनरी नहीं थी यहाँ पे, छोटी ब्रैकेट थी इधर और छोटी ब्रैकेट थी इधर। मेरे तो भी दो हाथ आगे चल रहे हैं गिटहब कोपायलट, इट्स फाइन। यहाँ पे डिक्शनरी है, मैं आने देता हूँ इसे भी। Criterion mean squared error, Friedman MSc, M M C, M S E, फिर बाद में मीन एब्सोल्यूट एरर, फिर स्प्लिटर बेस्ट या रैंडम हमारे पास आ गया। क्योंकि डिसीजन ट्री रिग्रेसर है तो इसके अंदर काफी चीजें हैं जिसकी बेस पे आपका जो डिसीजन ट्री है वो स्प्लिट स्प्लिट होता है। मैं बजाय इसके ना जो ये वाला जो स्कोर वाला क्राइटेरियन है, इसके बजाय मैं यहाँ पे डेप्थ देना पसंद करूंगा इसको। वो कौन सी डेप्थ है? वो हमारी मैक्सिमम मैक्स डेप्थ जिसे हम बोलते हैं, मैक्स अंडरस्कोर डेप्थ, ठीक है। और इसके अंदर हम कर लेते हैं none five and ten, none none comma five comma ten, twenty thirty नहीं करना, मेरा सिस्टम दिल करे बाद में कहे अल्लाह हाफिज, अल्लाह ना करे ऐसा हो, इसमें बहुत चीज़ें पड़ी हुई हैं। ओके, ये एक्स्ट्रा लग गई यहाँ पे, नाउ इट्स फाइन। तो हमने स्प्लिटर दे दिया और मैक्सिमम डेप्थ दे दी एक ट्री की, मतलब पांच सब ट्री बने, दस सब ट्री बने, नन बने, इन इन तीनों में से हमारा सिलेक्ट होगा कि कितनी डेप्थ हमने रखनी है। डिसीजन ट्री की भी होगी, रैंडम फॉरेस्ट की हम एन एस्टिमेटर रख लेते हैं, ठीक है। अब आपको समझ आ गई ना कि हो क्या रहा है यहाँ पे, नहीं समझ आई तो मुझे बता सकते हैं, then we can see it again कि चल क्या रहा है।
अच्छा भाई दिस वन यहाँ पे हम रख लेते हैं N underscore estimators, N estimators. यहाँ पे मैक्सिमम डेप्थ हम डिसीजन ट्री जो ईच डिसीजन ट्री है उसकी दे देते हैं। एन एस्टिमेटर का पता क्या होता है? नंबर ऑफ, कल हमने बात की थी इसकी। एस्टिमेटर क्या होता है? एस्टिमेटर होता है एक एल्गोरिथम बेसिकली scikit learn के अंदर, जो हमारा जिस बेस पे रैंडम फॉरेस्ट बना है दैट इज डिसीजन ट्री। तो एन एस्टिमेटर का नंबर मतलब नंबर ऑफ एस्टिमेटर्स यानी कि नंबर ऑफ ट्रीज। अब खुद सोचें अगर मैं हजार यहाँ पे दे दूंगा तो मैं कितनी देर वेट कर सकता हूँ? बैठा रहूंगा ना मैं यहाँ पे, फिर समझ रहे हैं बात को, क्योंकि ये हजार ट्रीज बनने हैं, फिर सौ बनने हैं, फिर दस बनने हैं, फिर उनकी भी मैंने डेप्थ दी हुई है तीन किस्म की। So it will take a lot of time. Due to this reason I am going to shrink my data set just to show you, क्योंकि मुझे पता है मेरी कैलकुलेशन ये कहती है it will take a lot of time. मुझे कोई मसला नहीं है, मैं इसको चला के यहाँ पे बैठ भी सकता हूँ, but then we will be wasting time. सिर्फ आपको ये दिखाने के लिए अगर इसको एक मिनट लगा है ना तो इनके दस दस वर्जन और बनने हैं हर किसी के, हर एक का दस वर्जन बने, मल्टीप्लाई कर लें जरा इसको। अगर मेरे पास सात एल्गोरिथम है, दस वर्जन बनने हैं, सत्तर सत्तर मिनट तकरीबन सीधे सीधे कैलकुलेटेड है, राइट। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, ये इसी वजह से मैंने एक इसका डेटा सेट सेपरेट रखा हुआ था, और यहाँ पे हमने क्या किया था, डीएफ के अंदर हमने अब इसकी बजाय यहाँ पे टिप्स का डेटा ले लेते हैं ताकि हमें इजी रहे काम, और टिप्स के डेटा सेट में कुछ इस तरीके से काम चलता है। हमने यहाँ पे किसको करना है, सेक्स और smoker, day and time, right. यहाँ पे हम टिप को ड्रॉप डाउन करते हैं और यहाँ पे टिप को हम ले आते हैं, राइट। सेक्स, स्मोकर, डे, बाकी आप रन कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम हो बाद में। आपको समझ आ गई है ना, ये सेम वही चीज़ है जो मैंने आपको दिखाई है और उसी तरीके से ये काम करेगी। यहाँ पे था time is equal to dot fit time, hopefully it will work. Yes, अब मैं दोबारा से इसको भी रन करने वाला हूँ यहाँ पे और देखते हैं ये कितना टाइम लेती है। एक मिनट थर्टी थ्री सेकेंड इसने लिए थे पिछले डेटा पे। लेट्स सी अब कितना टाइम लेता है ये, कितना जी, point two, point two seconds, ठीक है। अब हम जब इसको एल्गोरिथम को फर्दर चेक कर रहे हैं, यहां पे मैं लिख देता हूं ताकि आपको याद रहे कि आपने किस पे ये काम करना है। मैंने के नियरेस्ट नेबर को अब पकड़ना है और इसके hyperparameter ट्यून करने हैं। उसके लिए सिंपली मैं क्या करूंगा, एन नेबर्स तीन पाँच सात, वेट मेरे पास जो यूनिफॉर्म और डिस्टेंस दोनों कर लेते हैं, ठीक है। और लर्निंग इसके अंदर जो है वो हमारे पास, अ, नेबर्स तीन पाँच सात, यही ठीक है। अच्छा, अगर हमने नेबर्स की रेंज देनी हो तो कैसे देंगे? अगर मैंने यहाँ पे रेंज देनी हो, एनपी डॉट ए रेंज एक से लेके बीस तक, ठीक है, मतलब जितने भी नेबर्स हैं, मैं यहाँ पे करता हूँ तीन से लेके सौ तक कर लो, तो मेरे जितने भी नेबर्स इसके पास पास आएंगे उनमें से बेस्ट चूज करके मुझे दे देगा, ठीक है। अगर आप स्टेप साथ लिखना चाहते हैं तो वो भी लिख दें। मैं कहता हूं कि हर एक के बाद या पांच के बाद, इट्स अप टू यू, मैं तीन के बाद कर लेता हूँ या दो के बाद, तो इसमें आपका स्टेप भी आ जाएगा। मतलब ये कि तीन के बाद अगला तीसरा है, फिर अगले तीन के बाद, फिर अगला तीन के बाद, तो दो के बाद तीन के बाद it's up to you, you can divide also the number of nearest neighbours, तो इतना कोई फर्क नहीं पड़ता। ये काम मैं कर रहा हूँ, अ, अब टिप्स के डेटा पे, डायमंड के डेटा सेट पे आपने करना है काम, ठीक है, और उसका सैंपल ले लेना है। अगर आपका सिस्टम हैवी नहीं है तो टिप्स पे भी कर सकते हैं, अगर सिस्टम अच्छा है तो डायमंड पे भी कर सकते हैं। ओके जी, ग्रेडियंट बूस्ट रिग्रेसर पे चलते हैं, but there is something wrong with this thing. क्या रॉन्ग है जी? ये वाला कहता है कि जी मुझे सही तरह नहीं रखा गया। क्या गलती है, क्या गलती है, क्या गलती है? कोई गलती नहीं है, तो ये क्यों एरर आ रही है यहाँ पे? होपफुली ये हो जाएगी रिजॉल्व। यहाँ पे इनकी कोई भी ब्रैकेट नहीं है। ये डिक्शनरी, अच्छा दो डिक्शनरियां बन गई I think, now it's fine, comma yes, दो डिक्शनरियां बन गई थी। तो इंटेली कोड आपको साथ साथ बताता भी रहता है कि किस तरीके से चीज़ों को, अ, देखना है यहाँ पे। अच्छा जी, इसके अंदर मैं ब्रैकेट पहले बंद कर लेता हूँ। अब यहाँ पे एस्टिमेटर देखते हैं हम, हमारे पास जो ग्रेडियंट बूस्ट रिग्रेसर के हैं, तो ग्रेडियंट बूस्ट रिग्रेसर के एस्टिमेटर्स निकालने के लिए आपको क्या लगता है कौन कौन से रिग्रेसर इसके हो सकते हैं एलिमेंट्स? ग्रेडियंट बूस्ट जी, कल हमने ये एल्गोरिथम पढ़ा था, अगर नहीं समझ आ रही है आपको तो आप sk learn पे भी देख सकते हैं कि ग्रेडियंट बूस्ट के मैट्रिक्स कौन कौन, सॉरी एस्टिमेटर्स या इसके जो हमारे, अ, पैरामीटर्स हैं वो कौन कौन से हो सकते हैं। एक्स जी बूस्ट के भी देखिएगा, मैं आपको बता देता हूँ। एक्स जी बूस्ट के जो हमारे पास फिर एन एस्टिमेटर ही आएगा, जाहिर बात है रैंडम फॉरेस्ट की तरह ही काम करेगा, और साथ में लर्निंग रेट भी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो मैं अगर एक्स जी बूस्ट के लगाऊं, ग्रेडियंट बूस्ट के आप जरा देखिए साथ साथ, यहाँ पे अगर मैं N underscore estimators maximum depth पीछे भी की है हमने, यहाँ पे देखते हैं करनी कि नहीं करनी, और बल्कि इसको रहने देते हैं। यहाँ पे जो दूसरा है वो लर्निंग रेट कर लेते हैं, learning underscore rate point one point zero one and so on, right. तो ये इसकी डिक्शनरी होगी, ये यहाँ पे bracket, right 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 right, okay. हमारे पास सब सैंपल है, मिनी सैंपल स्प्लिट है, मिनी सैंपल स्प्लिट बता रहे हैं, लॉस बता रहे हैं। तो लॉस अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ तो ये हमारे पास loss L S lad Homework quantile N estimator भी आ सकता है इसके अंदर, क्योंकि जाहिर बात है ये भी एक बूस्टिंग की टेक्निक है, and so on and so forth. तो ये कुछ हाइपर पैरामीटर्स हमने ट्यून कर लिए हैं। अगर ये काम करते हैं तो हम देखेंगे और थ्रू आउट हम फिर इसको आगे, अ, परफॉर्म करके देखते हैं कि हमारे पास क्या, अ, tuning आती है। सबसे पहले चीज़ आपने दोनों मॉडल्स इकट्ठे बना लिए। अब हमने एक और काम करना है। हमारे पास यहाँ पे नेम आया है और फिर ब्रैकेट के अंदर मॉडल और पैराम्स आ गए हैं। समझ आई बात की अब? क्योंकि हमने एक ये वाला इसके अंदर हमारे पास ऑब्जेक्ट के अंदर एक आइटम है, दूसरी आइटम हमारे पास पैराम्स है और एक हमारे पास नेम है। मतलब नेम, मॉडल एंड पैराम्स, तीन चीजें हो गई हमारे पास। मैंने उन्हें को नेम, मॉडल एंड पैराम्स का नाम दे दिया। ठीक हो गया, यहां तक क्लियर हो गया। अब यहाँ पे आप बजाय एक मॉडल बनाने के और फिट करने के, आप यहाँ पे pipeline क्रिएट करेंगे। क्रिएट अ pipeline, और pipeline के अंदर आप क्या लिखेंगे, pipeline is equal to, इसका आप सिंपली ग्रिड सर्च सीवी लगा देंगे अगर आपने क्रॉस वैलिडेशन भी साथ में करनी है। सो आई वुड सजेस्ट कि यहाँ पे हम इसके साथ इसकी क्रॉस वैलिडेशन भी कर लें। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे पहले लगा देता हूँ pipeline के अंदर ग्रिड सर्च सीवी हमने इंपोर्ट करनी है, तो यहाँ पे पहले उसको इंपोर्ट कर लेते हैं फ्रॉम sk learn, या तो यहाँ पे ग्रिड सर्च सीवी मैं ले आया हूँ। मुझे ये वाला कोड याद नहीं था, सिंपल मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने कमेंट लिखा है वो नीचे ऑटोमेटिकली आ गया। सो दुनिया तेजी से बढ़ रही है, आपको भी बढ़ना है, तो इस वजह से आप साथ साथ ये चीजें नोट करते जाएं तो शायद आपको फायदा दे। अब मैं यहाँ पे ग्रिड सर्च सीवी लगाता हूँ। अब इसके अंदर हमने मॉडल, पहले हमारा मॉडल देखो, फिर पैराम देखो, फिर हम सीवी फाइव कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। मतलब फाइव क्रॉस वैलिडेशन इसकी करो जितना भी डेटा है हमारे पास। अगर हम ट्रेन टेस्ट स्प्लिट को करते तो हम pipeline सीधी सीधी भी बना सकते थे, लेकिन हमने इसके अंदर क्या क्या किया, मॉडल, पैराम्स और सीवी क्रॉस वैलिडेशन, क्योंकि हमारा डेटा छोटा है, वी कैन डू दैट, हमने टिप्स का डेटा जो अब लिखा हुआ है, ठीक है। बाकी अगर बड़ा डेटा भी हो तो it's fine, we, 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 we don't need to worry about that. अब हमने क्या करना है, फिट करनी है pipeline, तो pipeline डॉट फिट और उसको हमने एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन पे लगा देना है, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे मॉडल फिट वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब आगे प्रेडिक्शन की तरफ जाना है, तो वाई प्रेडिक्ट यहाँ पे मॉडल की बजाय अब क्या आ जाएगा, pipeline, ठीक है, क्योंकि हम pipeline बना रहे हैं यहाँ पे। अब ये आ गया, बाकी आगे हमारे पास कोई चीज चेंज होगी या नहीं, it's still taking time. Reason आपको पता है, हमारे पास हमने थाउजेंड एस्टिमेटर्स भी रखे हुए हैं एंड आई एम श्योर कि ये तीन से चार मिनट जरूर लेगी। पिछली दफा हमारे पास यहाँ पे एस वी आर के अंदर आप चेक करें, हमने गैमा एप्सिलॉन की वैल्यूज अच्छी खासी दी हुई हैं, आर बी एफ अलहदा चलना है, पोली अलहदा चलना है, सिग्मॉइड अलग चलना है, और हम ये सिर्फ और सिर्फ मॉडल की आउटपुट ले रहे हैं। अब अगला काम ये है कि बेस्ट पैराम्स कैसे निकालने हैं, ठीक है। तो आप नजर आ रही होंगी आपको छोटी छोटी असाइनमेंट्स बीच में, मुझे आता है यकीन माने, अगर आप कहेंगे तो मैं भी करके दिखा दूंगा, लेकिन आप करेंगे तो आपको मजा आएगा इस चीज का। तो मैं साथ साथ असाइनमेंट मीन वाइल लिख देता हूँ जो यहाँ पे मैं आपको पूछ रहा हूँ। असाइनमेंट यहाँ पे again, how to get best parameters of each model, write in the for loop among the code, how to get best model out of it.
कुछ नहीं है, सिंपली आप ये कोड उठा के चैट जीपीटी को भी बोलेंगे ना, वो आपको कोड बता देगा कि कैसे आपने लिखना है। बट ट्राई खुद से कीजिएगा, इसमें आपका फायदा है। अभी डेढ़ मिनट हो चुका है और अभी तक एस वी आर नहीं चला। रीजन क्या है? Hyper parameter tuning takes time, और जेड़ी असी विच होर एडिशन कर देती है दैट इज क्रॉस वैलिडेशन, ठीक है। सो हम डेटा को पांच दफा तो यहीं पे चला रहे हैं एंड देन हम आगे भी चला रहे हैं। एक बात याद रखिएगा, ये छोटे डेटा सेट पे कर लें तो ज्यादा बेस्ट है। डायमंड पे सिर्फ वही करे जिसके पास पीसी अच्छा है और टाइम खुला है। ये machine learning है, कोई मजाक नहीं है। वो एक है ना मीम हमारी, मारो मुझे मारो मुझे, ये कोई मजाक है, तो वो हाल हो जाए ना बाद में, ठीक है। सो मैं इस वजह से आपको करके दिखा रहा हूँ कि अगर मैं डायमंड पे करता तो कितना टाइम लगता है। ये टिप्स पे कर रहा हूँ मैं अभी। सो टेक्निक्स आर देयर। अगर आपने रिसोर्सेज बचाने देन यू शुड नो कि मैंने अजम्पशन की बेस पे कौन सा मॉडल सेलेक्ट करना है। यानी कि अगर मुझे पता हो कि एस वी आर ने तो अच्छा काम ही नहीं करना, क्यों? क्योंकि उसके अंदर फलां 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 अजम्पशंस थी कि कब इसे यूज करना है कब नहीं करना। और के नियरेस्ट नेबर बिल्कुल अच्छा काम नहीं करेगा क्योंकि डेटा जो है वो डिफरेंट रेंज के अंदर है। इसी तरीके से आपको अगर अजम्पशन का पता है ईच मॉडल्स की जो हमने देखी है, तो ये स्टेप आप श्रिंक कर सकते हैं, यानी कि दो तीन मॉडल को कंपेयर कर लें। लेकिन अगर सिस्टम हैवी है, टाइम हैवी है और यूनिवर्सिटी के या कहीं पे जहाँ पे आप काम करते हैं रिसोर्सेज अच्छे हैं, then you can go with this, ठीक है। ये आपके सामने आपको समझ आ रही है कि हो क्या रहा है यहाँ पे। इट विल टेक टाइम। तो मीन वाइल हम अपना अगला कोड लिखते हैं, वो क्या कोड कहता है हमें, हमने अब pipeline के अंदर प्री प्रोसेसिंग के स्टेप ऐड करने हैं pipeline के अंदर। तो उसके करने के लिए आपको फर्दर एक प्री प्रोसेसर बनाना पड़ेगा, ठीक है। और प्री प्रोसेसर चलाने के लिए भी आपको टाइम लगाना पड़ेगा। And then we have to use pipeline and grid search CV and so on and so forth. तो मैं आपको डायरेक्ट कोड पे ले जाता हूँ। ये कोड मैं वैसे ही दूसरे वाला कॉपी कर रहा हूँ जस्ट टू शो यू, एंड एक इसमें लाइन लगाता हूँ, एक दो तीन, और आप हिसाब लगाएं अभी तक वो एस वी आर को कैलकुलेट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, add pre processor inside the pipeline. मैंने आपको फायदे तो बड़े बताए हैं, pipeline का ये फायदा है, pipeline से ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन साथ में आप ये भी देख रहे हैं कि फ्रस्ट्रेशन बहुत ज्यादा हो जाती है बंदे को। अगर आप साबर नहीं है ना तो आप यकीन माने machine learning आपके लिए नहीं है, क्योंकि ये तो तंग करने वाला काम होता है अक्सर औकात जब आप डेटा सेट पे काम कर रहे होते हैं। और जस्ट इमेजिन अगर हम वन मिलियन रोज के ऊपर ये काम कर रहे होते फॉर एग्जाम्पल गूगल का डेटा सेट जो है 2.3 मिलियन का, अगर उस पर ये काम मैं कर रहा था तो मेरे साथ क्या बीतती, समझ आई बात की? सो, ये वो कुछ वजूहात हैं जिनकी वजह से एग्जाम्पल डेटा पहले लिया जाता है ताकि आपको समझाई जा सके बात। और आज का मेन चीज़ भी यही थी कि यार आपको समझ आए कि यहाँ पे डेटा किस तरीके से काम करता है और आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। अब हमने दो एक्स्ट्रा चीज़ें वहाँ पे यूज़ करनी है प्री प्रोसेसिंग के अंदर, तो मैं उसको तो फिलहाल रन भी नहीं कर सकता, so I have to wait. मैं भी बैठा हूँ, कोई नहीं चलने दो। तो अभी तक एस वी आर भी काम नहीं किया, मतलब एक भी काम नहीं किया हमारा अभी तक। अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन आया कि क्रॉस वैलिडेशन भी एंड ट्रेन टेस्ट भी है, तो क्या बेस्ट है यहाँ पे? हमने क्या किया है, हमने ट्रेन टेस्ट का जो मेन चीज़ है ना इसके अंदर भी क्रॉस वैलिडेशन लगा ली है, तो मीन स्क्वेयर्ड एरर जो क्रॉस वैलिडेशन का उसका मीन आप ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। क्रॉस वैलिडेशन लगाने का मकसद ये है कि आप इसी को प्रॉपर अपना डेटा समझें कि पूरा डेटा यही है, स्प्लिटेड नहीं है। हाँ जी, इजाज़त हो तो मैं इसे रोक दूं ज़रा, बात तो आपको समझ आ गई होगी मैं क्या कहना चाह रहा था, ठीक है। अब ये रुकते रुकते भी टाइम लेता है ना, स्पीड से गाड़ी जा रही हो, ब्रेकें लगाओ तो क्यों की आवाज़ आती है, ये वो हाल हो रहा है अभी। ले जनाब, मैंने इसको कर दिया स्टॉप, और अब आपको इसमें एक और एडिशन करके मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। सेकेंडली हम पैरामीटर्स को रिड्यूस भी कर सकते हैं, जो हमने पैरामीटर्स यहाँ पे बनाए हुए हैं ना, ये वाले, इनको रिड्यूस भी किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से सिर्फ आर बी एफ रख लूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं गैमा की वैल्यू जो है दो दे दूँ, एप्सिलॉन को मैं बिल्कुल रिमूव कर दूँ, और यहाँ पे ये जो मैंने ज़्यादा वैल्यूज दी हुई हैं इनको भी रिड्यूस कर दूँ। बाय द वे अभी तक एस वी आर ही नहीं हुआ तो बाकी उन्हें क्या होना, so it takes a lot of time to tune further these things. अब खैर, अब इसमें मैं आपको जो आ, हमारे प्री प्रोसेसर हैं वो ऐड करके फिर दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये फर्दर काम करता है, ठीक है। उसके लिए हमें ऊपर जाना पड़ेगा, यहाँ पे इसके अंदर इंपोर्ट, हमने दो चीज़ें इंपोर्ट करनी है, एक तो प्री प्रोसेसिंग के स्केलर्स और pipeline. प्री प्रोसेसर पहले हमने करना है from S K learn dot pre processing standard scaler, min max के, मिन मैक्स स्केलर है, मिन बड़ा वाला है, मिन मैक्स स्केलर है। इसके अलावा कौन सा है, रोबस्ट रहने देते हैं। लेबल इनकोडर हमने ऊपर किया हुआ है तो उसकी भी ज़रूरत नहीं है। So this is enough here. और साथ में हमें करना पड़ेगा from S K learn dot compose column transformer, ताकि हम कॉलम को ट्रांसफॉर्म कर सकें। ये क्यों ज़रूरत में आएगा मैं आपको ये भी दिखाता हूँ। और देन एट द एंड हमने करना from S K learn import pipeline, क्योंकि अब pipeline भी यूज होनी है। तो ये सारा कुछ मैं इंपोर्ट करता हूँ और यहाँ पे चेंजेस कहाँ पे होंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। डाटा हमने ले लिया, मॉडल हमने बना लिए, हमने एक स्टेप ऐड करना है डेटा के बाद, यानी कि एक्स वाई बनाने के बाद मेक अ प्री प्रोसेसर, एक प्री प्रोसेसर बनाना है आपने। उसके लिए आप क्या करते हैं, प्री प्रोसेसर का एक आप ऑब्जेक्ट बनाते हैं और इसके अंदर आप कॉलम ट्रांसफॉर्मर लगाते हैं, यानी कि जितने कॉलम है ना उन पे काम हो बेस्ड ऑन समथिंग जो आप बता रहे हैं, ठीक है। वो काम क्या है मैं भी आपको दिखाता हूँ। कॉलम ट्रांसफॉर्मर लगाने के बाद आप सबसे पहले ट्रांसफॉर्मर्स लगाएं यहाँ पे, इज इक्वल टू, इसके अंदर आपने लिस्ट ऑफ कॉलम्स और लिस्ट ऑफ चीजें ऐड करनी है कि किस पे कौन सा काम करना है। मिसाल के तौर पे यहाँ पे लिस्ट में ऐड करता हूँ और इसके अंदर मैं लिखता हूँ न्यूमेरिक, और जितने भी हमारे न्यूमेरिक स्केलिंग <coughs> स्केलिंग वाले काम है, यहाँ पे न्यूमेरिक स्केलिंग लगाने के बाद हम स्टैंडर्ड स्केलर पहले लगाते हैं, ठीक है, और साथ में मैं बता दूंगा इसको कि किस जगह पे स्टैंडर्ड स्केलर लगाना है। कॉमा के बाद हमने यहाँ पे लिस्ट नहीं है, ये यहाँ पे स्टैंडर्ड स्केलर आ गया, यस, ऑलरेडी ये वाली ब्रैकेट हमारी लगी हुई है, दैट्स इट, स्टैंडर्ड स्केलर। और यहाँ पे हमने दे देने हैं अपने कॉलम के नाम। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो एक्स और वाई के अंदर कॉलम थे, न्यूमेरिक कॉलम, हम उनके नाम दे देंगे, लाइक ये जो है हमारे, ठीक है। मैं सारे के सारे कॉपी कर लेता हूँ पहले और बाद में हम इसे चेंज कर लेंगे।
अब यहाँ पे जो हमारे पास कॉलम है, ये तो हमारे पास फॉर एग्जांपल टिप जो है ये बिल्कुल हम निकाल देंगे, क्योंकि ये जो है ये बेसिकली वाई है आपका। कर तो सकते हैं आप उसको भी स्केल, लेकिन it's better not to do. Size yes, और this is somehow looks like this. तो हमारे पास एक लिस्ट बनेगी जिसके अंदर हमारे पास ट्रांसफार्मर के अंदर न्यूमेरिक स्केलिंग होगी। न्यूमेरिक स्केलिंग हमने लगा दिया इसमें, जिसमें हमने स्टैंडर्ड स्केलर एक इंपोर्ट किया और हमारे पास जो कॉलम है, जो हमारे न्यूमेरिक कॉलम है, उनके ऊपर ये लगेगा। And then we will close that bracket like this. ये एक extra bracket I think, column transformer, everything is fine here, yes. अच्छा जी, इसके बाद आप फर्दर इसके अंदर रिमाइंडर वगैरह जो है उसे पास थ्रू करवा सकते हैं, यानी कि जो चीज़ बचे उसको आपने निकालना है, रखना है, क्या करना है। रिमाइंडर का पता क्या होता है, जब आप किसी चीज़ को डिवाइड कर रहे होते हैं, किसी चीज़ पे स्केलिंग कर रहे होते हैं, तो उसका रिमाइंडर आता है, उसका क्या काम करवाना है। सो इसका मेन मकसद ये है कि इसको पास थ्रू करना है या इसको आपने ज़ाया करना है, राउंड ऑफ करना है, क्या करना है उसको, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हैं। So this is one of the transformer. Transformer का मतलब क्या है बेसिक, उसका यही मतलब है कि आप इसको किसी भी मॉडल के अंदर, pipeline के अंदर यूज करके ऑटोमेटिकली किसी चीज पे लगाएंगे तो वो उसको स्केल कर देगा विद इन pipeline, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे सारे कॉलम के नाम दे दिए। अब इसको हमने फर्दर कहाँ पे लेके जाना है, हमने pipeline बनानी है फॉर लूप के अंदर। तो pipeline बनाने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, create a pipeline with pre processor. तो हम यहाँ पे pipeline लिखेंगे इज इक्वल टू, अब यहाँ पे हमने pipeline ही लफ्ज यूज करना है, ठीक है, जिसके अंदर, सॉरी पी बड़ा है, pipeline ही यूज करना है जिसके अंदर आप अपनी pipeline के डिफरेंट स्टेप्स बता सकते हैं। अगर आप स्टेप्स ना भी लिखें तो यहाँ पे पता होता है कि कौन-कौन से स्टेप चल रहे हैं। पहला आपका प्री प्रोसेसर का है, दूसरा मॉडल का है। तो एक एडिशन यहाँ पे हुई है प्री प्रोसेसर की, सिंपल, और कुछ नहीं है। आप खुद से भी स्टार्ट में भी स्केलिंग कर सकते हैं, डजेंट मैटर, वो इतना मुश्किल काम नहीं है जो हमने पहले किया था स्केलिंग ट्रांसफॉर्मर लगा के। लेकिन यहाँ पे अगर आप करेंगे तो आपको सिंपली यहाँ पे, अ, सीधा सीधा पता चल जाएगा कि किस तरीके से ये आपका स्केलिंग जो है वो होती है। अच्छा, ये हो गया आपका pipeline के साथ प्री प्रोसेसर ऐड हो गया। इसके बाद जो अगला काम है, आप यहाँ पे ग्रिड सर्च सीवी लगाते हैं, ठीक है।
ये आप पे डिपेंड करता है, अगर आप लगाना चाहते हैं। मैं बिल्कुल लगाना चाहता हूँ, उसकी रीजन क्या है, to tune the hyper parameters, इस वजह से हमने ग्रिड सर्च सीवी लगाना है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको मैं आपको कहूंगा grid underscore search is equal to grid search CV, और इसके अंदर आपके पास pipeline आ जाएगी, मतलब ये प्री प्रोसेसर एंड मॉडल्स, फिर उसके पैराम्स आ जाएंगे जो हमने ऑलरेडी यहाँ पे ऐड किए हुए हैं, ये वाले पैराम्स, ये वाले, एंड देन आप क्रॉस वैलिडेशन ऐड कर देंगे। और अब बजाय pipeline के फिट करने के आप यहाँ पे ग्रिड सर्च लिख सकते हैं, and so on and so forth, ठीक है। तो इस तरीके से इसके अंदर प्री प्रोसेसर की ऐड हो जाती है चीज। कोई बड़ी बात नहीं है प्री प्रोसेसर को ऐड करना, लेकिन जाहिर बात है अगर आपके पास हैं तो आप उन्हें ऐड कर सकते हैं। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, मॉडल सेपरेट बना लेते हैं, पैराम सेपरेट बना लेते हैं, वो भी ठीक है, लेकिन आई वुड रिकमेंड कि आप इस तरीके से एक डिक्शनरी क्रिएट करें कि मॉडल के साथ ही उसके पैरामीटर लिखे हुए हों, ताकि आप फ्यूचर में उसको वहीं से ट्यून कर सकें। Otherwise you can separate them, यानी कि मॉडल की सेपरेट बना लो और नीचे पैरामीटर्स की सेपरेट डिक्शनरी आप बना के उस तरीके से भी इसको मूव ऑन कर सकते हैं, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल अगर इसकी बात की जाए, ये तो हमने बनाया प्री प्रोसेसर और इसके अंदर हमने सिंपल स्केलिंग दिखाई है, ठीक है, स्टैंडर्ड स्केलर दिखाया है। इसके अंदर इनकोडिंग भी हो सकती है। आप यहाँ पे लिखें स्टैंडर्ड स्केलर की बजाय क्या करें, न्यूमेरिक स्केलिंग की बजाय आप यहाँ पे ट्रांसफार्मर यूज कर सकते हैं इनकोडिंग का। यहाँ पे one hot encoding, label encoding जो भी लगानी वो हो जाएगी, और यहाँ पे आपके पास जो उसके पैरामीटर्स हैं वो आ जाएंगे। अब हो क्या रहा है, ट्रांसफार्मर ही तो है ना, जब हम लगाते थे लेबल इनकोडिंग के ऊपर, फॉर एग्जाम्पल ये हमने क्या किया, फिट ट्रांसफॉर्म नहीं किया इसको, तो ये लेबल इनकोडर एक ट्रांसफार्मर ही है। ट्रांसफार्मर इज समथिंग जो आपके डेटा को चेंज कर देता है डिफरेंट शेप के अंदर, लेकिन डेटा वही होता है। इसी तरह हमने स्केल डॉट फिट ट्रांसफॉर्म भी किया था स्टैंडर्ड स्केलर को, तो वो, वो भी ट्रांसफार्मर होता है। तो अगर आप scikit learn के ऊपर जाएं और वहां पे ट्रांसफार्मर की लिस्ट देखें, then you can find out कि there are many many transformers out there, ठीक है। तो मैं इसे भी यहाँ पे सेव कर लेता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। So this is how you can actually work on different methods, जिसकी तरीके से आप इसको रन कर सकते हैं। अब मैं चैट जीपीटी का सहारा ले के एक आपको और टर्म यहाँ पे बता देता हूँ, which is K fold cross validation. अगर सेम कोड के अंदर आपने के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन ऐड करनी हो तो उसको कैसे करेंगे, और वो मैं क्लासिफायर के ऊपर रन करके दिखाता हूँ ताकि आपको सीधी सी एग्जांपल एक दे सकूं।
ये वही काम हुआ है कि हमने सारी की चीजें यहाँ पे ले ली हैं, यहाँ पे आयरस का डेटा सेट लिया स्पेशली, सीधा एक्स और वाई सेपरेट हो गए हमारे पास। हमने यहाँ पे क्लासिफायर्स बना लिए, आप मॉडल्स भी लिख सकते हैं, क्लासिफायर्स भी लिख सकते हैं, जो दिल करता है आपका वो वाला ऑब्जेक्ट बना लें। हमारे पास मॉडल का नाम और मॉडल्स आ गए। फिर हम के फोल्ड, यानी कि आपको मैंने बताया था number of folds in cross validation, वो आप यहाँ पे भी बना सकते हैं, यानी कि विद स्प्लिट, ठीक है। और इस तरीके से आपका डेटा फोल्ड में स्प्लिट हो जाएगा। सेम वही काम है, C V is equal to K fold आपने कर देना है, पांच की बजाय के फोल्ड कर देना है, तो वो नंबर ऑफ के फोल्ड्स वहां पे आ जाएगा और उसकी बेस पे आपका डेटा सेट जो है वो आपके पास आ जाएगा। और ये जो रिजल्ट आएगा आपके पास, फिर मीन्स आएंगे उन पांच के पांच फोल्ड के स्क्योर स्कोर के, ठीक है, which you can see here. Logistic regression का ये आ रहा है आपके पास, क्लास, जो हमारे पास डिसीजन ट्री क्लासिफायर है उसका ये, रैंडम फॉरेस्ट का ये, एसवीएम का ये और के एन एन का ये। So this is somehow an example for classifier. आप इसको भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, प्री प्रोसेसर ऐड कर सकते हैं, pipeline बना सकते हैं। You can do the similar things inside this one और आप बहुत ज्यादा काम कर सकते हैं। ये सिर्फ आपको दिखाने का मकसद ये था कि hyperparameter tuning करना आसान है अगर आपको समझ हो, लेकिन it comes with the cost of resources, it comes with the cost of understanding. Otherwise आप बैठे रहेंगे और एट the end आपको यही नहीं पता चलेगा कि मैं चेंज क्या करूं। तो इसका बेस्ट वे क्या होता है, आप डेट, अच्छा अब यहाँ पे एक पॉइंट मैं और क्लियर कर दूं, अगर मेरा डेटा स्केल होता ना तो टाइम कम लगता, समझ रहे हैं बात को? क्यों? क्योंकि डेटा पॉइंट्स में और करीब करीब होना था। जब क्वांटिटीज बढ़ जाती हैं, जीरोस या नंबर ज्यादा आने लगते हैं, तो प्रोसेसिंग में टाइम लगता है। अब समझ आई है कि क्यों हम लेबल इनकोडिंग करते हैं, वो और भी टाइम को एक्सटेंड कर देगा। फॉर एग्जांपल कैटेगोरिकल वेरिएबल को हम इनकोड क्यों करते हैं? ताकि वो एक दो तीन की शक्ल में आ जाए, बजाय इसके कि हम लिखें स्मोकर नॉन स्मोकर, ठीक है। अब अगली बात इसमें कॉन्सेप्ट आता है, क्या हमें pipeline के अंदर रिग्रेसर यूज करने चाहिए या नहीं? Sorry scalers. I would recommend कि डेटा को स्केल करके फिर आप लेके आए इसके अंदर, मॉडल्स के अंदर। लेकिन it depends कि आप अगर डिफाइन करना चाहते हैं कि स्केलर कौन सा बेस्ट है कौन सा नहीं है, तो हो सकता है वो आप ट्रांसफॉर्मर के अंदर भी आप इसको tuning कर सकते हैं कि मैंने ये स्केलर भी यूज करना है, ये भी करना है, इन दोनों को चेक करो। So it comes with the hypothesis कि आप चाहते क्या हैं। जैसे कुछ ऐसे एल्गोरिथम है जिनके अंदर स्केलिंग की ऑप्शन है, आप ऑटोमेटिकली उसके अंदर स्केल कर सकते हैं डेटा को।
सो अगेन वही चीज़ कि लिख के कोई नहीं दे सकता कि कब कैसे कहाँ पे कौन सा काम करना है, डिपेंड्स ऑन द डेटा। जैसे डायमंड्स के डेटा में अगर मैं उसे स्केल कर लूँ तो टाइम कम लगेगा, और अगर इन्हीं चीज इसी चीज़ को मैंने कंपेयर करना है सो आई कैन से कि नहीं भाई ये ये चीज़ ठीक है, ये चीज़ ठीक है। अब लोग क्या करते हैं, लोग hyperparameter tuning करके बेस्ट मॉडल बनाते हैं, फिर उसको आगे सेल करते हैं ऐप्स के लिए, और वो इस चीज़ पे रिसर्च करते हैं बाकायदा कि हमने ये क्यों यूज़ किया, ये क्यों यूज़ किया, ये क्यों यूज़ किया। और यही छोटी छोटी निटी ग्रिटीज होती हैं जो आपकी एक्यूरेसी में इजाफा करती हैं, वरना हाइपर पैरामीटर का ताल्लुक ही कोई नहीं है ना। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमने hyperparamer tune नहीं किए, हमारे पास ऑलरेडी सतानवे पचानवे छियानवे छियानवे सतानवे ऐसे रिजल्ट आ रहे हैं, ठीक है, तो it's fine, we don't need to do that. लेकिन जब आपकी एक्यूरेसी बहुत कम है और एरर इतनी ज्यादा आ रही है कि आप उसको फर्दर चेक करने वाले हैं, फॉर एग्जाम्पल हियर चेक करें, आपके पास mean squared error point six nine, point five three, one point four six, point nine, point nine, point nine six, something like that. अगर आप चेक करें तो पॉइंट सिक्स नाइन कदरे कम है बाकी सभी से, तो इसका मतलब यह है कि लीनियर रिग्रेशन इस पे अच्छी तरीके से काम कर रही है। देन आर स्क्वायर को देखते हैं तो पॉइंट फोर फोर है, यहाँ पे पॉइंट फाइव सिक्स है, यहाँ पे माइनस में आर स्क्वायर जा रहा है जो होता नहीं है। अगर इसको एब्सोल्यूट देखा जाए तो ये आपका आर स्क्वायर अगर माइनस में जा रहा है, इसका मतलब क्या है कि आपका मॉडल नेगेटिव कोरिलेशन दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि डिसीजन ट्री तो बिल्कुल ही गया ना इस फील्ड में से। And then if we see here कि आर स्क्वायर पॉइंट टू सिक्स है और यहाँ पे पॉइंट थ्री टू है, पॉइंट थ्री फाइव है, टू थ्री है, so we need to be very careful about the R square as well. इसी तरह पॉइंट सिक्स सेवन। सो इस वजह से ना हम और भी करीब करीब पहुंचने के लिए hyperparamer tuning करते हैं और क्रॉस वैलिडेट करते हैं डेटा को, ताकि हमें एक क्लियर डिफरेंस नजर आए। ठीक हो गया जी। तो यहाँ पे selecting the best model with the best tuned hyper parameter, ये हमारा अभी का टॉपिक था, इसको हमने देखा है। मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ।